नौवां क्वेश्चन देखिए, 1.5 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक इस्पात का केबल भार उठाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यदि इस्पात के लिए अधिकतम अनुज्ञेय प्रतिबल दस की घात आठ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है तो उस अधिकतम भार की गणना कीजिए जिसे केबल उठा सकता है। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन के अंदर हमें अधिकतम प्रतिबल दे रखा है। जो अधिकतम प्रतिबल है वो हमें बता रखा है दस की घात आठ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। इसके साथ में हमें जो केबल है उसकी त्रिज्या बता रखी है। केबल की त्रिज्या, केबल की त्रिज्या बता रखी है 1.5 सेंटीमीटर, अर्थात 1.5 गुणा दस की घात माइनस दो मीटर बता रखी है। इसके साथ में हमें इस क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि अधिकतम भार कितना सहन कर सकती है। जो केबल है वो अधिकतम कितना भार सहन कर सकती है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। एम जी हमें ज्ञात करना है, अर्थात एफ हमें ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों, हम जानते हैं प्रतिबल बराबर होता है, प्रतिबल बराबर होता है बल बट्टे में क्षेत्रफल, बल बट्टे में क्षेत्रफल। और अधिकतम प्रतिबल के लिए अधिकतम प्रतिबल यदि आप लेते हैं तो यहाँ पर अधिकतम बल, अधिकतम बल बट्टे में यहाँ पर क्षेत्रफल पढ़ाई है। हमें अधिकतम बल पूछा है तो अधिकतम बल के लिए देखिए क्या आ जाएगा। अधिकतम बल का मतलब हो गया अधिकतम भार, यहाँ पर भार है, अधिकतम बल या जो भार है वो किसके बराबर आएगा, अधिकतम प्रतिबल इंटू में ए, अधिकतम प्रतिबल इंटू में ए। जो अधिकतम प्रतिबल है वो हमें क्वेश्चन के अंदर बता रखा है, ए की वैल्यू हम यहां से फाइंड आउट कर ही लेंगे। दस की घात आठ और ए होता है पाई आर स्क्वायर, और आर का जो मान है वो है ए बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, एक पॉइंट पाँच गुणा दस की घात माइनस दो का स्क्वायर। तो ये जो पाई है इसकी वैल्यू है तीन पॉइंट एक चार, एक पॉइंट पाँच का जब स्क्वायर करेंगे तो दो पॉइंट दो पाँच गुणा दस की घात यहाँ पर है आठ, इसका स्क्वायर करेंगे तो दस की घात माइनस चार। जब इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें ये मिलेगा सात पॉइंट जीरो छः गुणा दस की घात चार न्यूटन। तो दोस्तों ये था हमारे पाठ्य पुस्तक का नौवां प्रश्न।